Hi eleventh welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने Partnership का टॉपिक कवर करेंगे, यानी कि Partnership का क्या मतलब होता है, किन चीज़ों से मिलाकर हमारी Partnership बनती है, Partnership के और बहुत सारे क्या फैक्टर्स हैं गाइस जो हमें पता होने चाहिए। सो, आज के इस वीडियो में हम वो पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें अपनी Accounts के लिए, अपने बिजनेस एंड Economics के लिए। और हाँ, अगर आपको कोई भी डाउट होता है किसी भी subject से रिलेटेड, Accounts, बिजनेस, Economics, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। आईडी है Tabitamassey। अपना कोई भी डाउट गाइस आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। सो गाइस स्टार्ट करते हैं। Partnership का क्या मतलब होता है गाइस? तो बेसिकली Partnership मतलब Partnership, यानी कि आप जब दो लोग मिलकर कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसे Partnership कहते हैं। तो मिनिमम दो लोगों का होना तो Partnership में ज़रूरी है, यानी कि दो तो मिनिमम होनी चाहिए या फिर दो से ज़्यादा भी हमारे पार्टनर बन सकते हैं। सो उसे हम Partnership कहते हैं। और हमें कोई ना कोई बिजनेस करना है, हम कोई समाज सेवा के लिए नहीं आ रहे, प्रॉफिट कमाने के लिए आ रहे हैं, बिजनेस करेंगे, प्रॉफिट कमाएंगे और उसे हम Partnership कहेंगे। तो गाइज अगर कोई एक बंदा बिजनेस करता है तो उसे सोल प्रोप्राइटर कहते हैं, लेकिन एक बंदा जब अपने भाई या बहन या अपने दोस्तों के साथ मिलकर कोई बिजनेस स्टार्ट करता है तो उसे हम Partnership कहते हैं। तो अगर आपके माइंड में अगर आइडिया आता है कि चलो हम सारे दोस्त मिलकर कोई काम स्टार्ट करते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे? Partnership. Partnership के लिए गाइस जो एक्ट दिया गया है वो है Partnership एक्ट 1932, यानी कि 32 के अंदर, 1932 के अंदर सारी चीज़ें बताई गई हैं कि Partnership किस तरीके से बनती है, Partnership के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, अगर कभी लड़ाई हो जाती है तो उसे कैसे दूर किया जा सकता है। तो बहुत सारी चीज़ें हमें एक्ट बता देता है कि अगर ये आप अटकोगे तो आप एक्ट की हेल्प लेकर अपने उन सारी चीज़ों को दूर कर सकते हो, यानी कि अगर लड़ाई हो गई तो उसे कैसे सुलझाएं, तो वो सारी चीज़ें हमारी एक्ट में मिल जाती हैं। अब गाइज इसकी डेफिनेशन भी इंडियन Partnership एक्ट 1932 और सेक्शन 4 के अकॉर्डिंग काफ़ी इजी सी दे रखी है। Partnership is the relation. Partnership क्या है? रिलेशन है, क्योंकि यहाँ पर आप रिलेशन के बेस पर ही तो काम कर रहे हो। सो रिलेशन है between person who have agreed to share the profit. किसके बीच में गाइस रिलेशन है? पर्सन्स के बीच में जो ये एग्री करते हैं कि हम भाई profit of a business, agree to share the profit of a business, जो ये कहते हैं कि हम बिजनेस का प्रॉफिट शेयर करेंगे, कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all. चाहे अब उस Partnership को ये पांचों जने, कितने, 1 2 3 4 5, पांचों जने मिलकर चलाएं या फिर ऐसा हो कि ये तीन जन चला रहे हैं, ये दो जन अपना पैसा लगा के कोई और काम करने निकल पड़े, या ये दोनों बिजनेस में पार्ट नहीं ले रहे लेकिन इन्होंने पैसा लगा दिया, तो ये पार्टनर तो कहलाए जाएंगे क्योंकि भैया इन्होंने पैसा लगाया है, प्रॉफिट भी शेयर करेंगे, लॉस भी शेयर करेंगे।
लेकिन हम Partnership किसे कहते हैं गाइस, या तो सारे चलाए तो उसे हम कहते हैं कैरिड ऑन बाय ऑल, और any of them acting for all. तो अगर ये तीनों बस चला रहे हैं, इन्होंने पैसा लगा के बैठ गए हैं, तो हम कहेंगे any of them acting for all, क्योंकि ये जो भी काम कर रहे हैं पूरी Partnership के लिए कर रहे हैं। तो अगर इसने कुछ भी काम किया है उसके लिए ये भी लाइबल होगा, ये भी होगा, ये भी जिम्मेदार है, ये भी है। तो इसीलिए हम Partnership में मिलकर काम कर सकते हैं या फिर any of them acting for all. तो बहुत ईजी सी डेफिनेशन दे रखी है, ठीक है। और Partnership के लिए एक्ट कौन सा दे रखा है, Partnership एक्ट 1932। अब हम स्टार्ट करते हैं गाइस कि Partnership के क्या फीचर्स होते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ ना यहाँ पे देखो लाइन लिखी है, Partnership firm has no separate legal entity apart from the partner constituting it. यानी कि Partnership में गाइस जो भी पार्टनर होते हैं उनकी लीगल एंटिटी अलग नहीं होती है, वो सेम ही एंटिटी मानी जाती है। यानी कि अगर पार्टनर जो भी काम करेंगे तो फर्म भी उसके लिए लाइबल होगी और जो फर्म काम कर रही है पार्टनर उसके लिए लाइबल होंगे। अब गाइज, अ, यहाँ पर जो बात करी गई है, जो डेफिनेशन है, when two or more person join hands to set up a business and share its profit and losses, they are said to be ना Partnership. तो ये भी एक इजी सी डेफिनेशन है। इसके साथ साथ पार्टनर्स किसे कहते हैं guys, person who have entered into the partnership with one another are individually called partners. जो भी बंदे मिलकर काम करते हैं उनको हम पार्टनर्स कहते हैं और कलेक्टिवली उस जो काम करते हैं उसे हम फर्म कहते हैं। और जो भी नेम रखते हैं हम अपनी फर्म का उसे Partnership में क्या कहा जाता है, firm's name, the name under which the business is carried. यानी कि जो भी आपने अपनी, अ, हम अगर नॉर्मल लैंग्वेज में कंपनी बोल देते हैं, बट Partnership को कभी भी कंपनी नहीं कहा जाता, Partnership को हमेशा फर्म कहा जाता है। और हम हमेशा अपनी Partnership फर्म का कोई ना कोई नाम रखते हैं। तो जनरली लोग जो करते हैं ना कि भाई Partnership को कंपनी बोल देते हैं, तो गाइस कंपनी नहीं, उसको फर्म बोला जाता है और उसका जो भी आप नाम रखते हो उसे फर्म्स नेम बोला जाता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब गाइस इसके फीचर्स में देखो क्या-क्या चीज़ें गिवन है, बहुत आसान से फीचर्स गिवन है। फर्स्ट है फॉर्मेशन, यानी कि Partnership को कैसे स्टार्ट किया जा सकता है। तो Partnership को स्टार्ट करने का बहुत आसान सा फंडा है, ज़रूरी नहीं होता इसमें कि आप इसे रजिस्टर्ड कराओ, ठीक है। Partnership के लिए सिर्फ दो या दो से ज़्यादा लोगों की ज़रूरत होती है हमें, और, अ, Partnership को रजिस्टर कराना भी ज़रूरी नहीं होता, और ऐसा भी ज़रूरी नहीं होता कि भाई रिटर्न होना चाहिए एग्रीमेंट कि भाई हम बिज़नेस कर रहे हैं और हम इतना प्रॉफिट शेयर करेंगे। इट कैन बी ओरल कि आप लोगों ने डिसाइड किया कि चलो यार बिज़नेस करते हैं, हम ये बेचेंगे, तो आप ओरल भी कर सकते हो। बट ये है कि कल को अगर कोई बंदा अपनी बात से मुकर जाता है, ये बंदा अपनी बात से मुकर जाए तो आपके पास प्रूफ नहीं होगा। रिटर्न में आपके पास प्रूफ होता है, तो रिटर्न होगा तो ज़्यादा बेटर माना जाता है, ठीक है। इसके बाद गाइस, अ, आगे क्या है, Partnership का मेन पर्पस जो होता है वो प्रॉफिट एंड लॉसेस बिजनेस के शेयर करना होता है। तो कोई भी जो भी Partnership स्टार्ट करती होती है तो उसका मेन मकसद प्रॉफिट कमाना है, यानी कि चैरिटी करना नहीं है। अब इसके बाद नेक्स्ट बात क्या कही गई है, नंबर ऑफ पार्टनर्स कितने हो सकते हैं। तो गाइज मिनिमम तो हमें पता है दो हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। मैक्सिमम अगर हम कंपनीज एक्ट उठा के देखेंगे ना गाइज 2013 उसके सेक्शन 464 के अकॉर्डिंग 100, बट उसके बाद इन्होंने फिर एक अमेंडमेंट करके rule 10 of the companies miscellaneous rule 2014 में लाए, जिसके अकॉर्डिंग 50 हो सकते हैं। तो अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आता है तो आपको 50 मेंशन करने हैं कि कितने नंबर ऑफ पार्टनर्स हो सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं गाइस लाइबिलिटी की। तो पार्टनर्स की जो भी लाइबिलिटी होती है, होती है अनलिमिटेड होती है। अनलिमिटेड का क्या मतलब है, यानी कि अगर बिजनेस ने 1 लाख रुपए देनदारी देनी है, लेकिन बिजनेस के पास सिर्फ 50,000 रखा है, जो भी हम बिजनेस चला रहे हैं उसमें सिर्फ हमारे पास 50,000 है, लेकिन हमें लोगों के पैसे चुकाने 1 लाख, तो 50,000 तो इसमें से चुकाएंगे और 50,000 Partner अपने घर से लेके आएंगे। That is called unlimited liability, यानी कि उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी को भी यूज़ किया जा सकता है उधारी चुकाने के लिए, ठीक है। इसके बाद है गाइस रिस्क बियरिंग, यानी कि जो भी Partner होते हैं वो रिस्क, बिजनेस चलाने का रिस्क लेते हैं और इन टर्म्स ऑफ उन्हें रिवॉर्ड क्या मिलता है गाइस, प्रॉफिट। तो जितना रिस्क लेते हैं उतना उन्हें प्रॉफिट मिलता है। लेकिन बात कहाँ आ जाती है गाइस, अगर कई बार उन लोगों को लॉसेस भी इंकर्ड करने पड़ते हैं और लॉसेस भी वो आपस में क्या करते हैं, शेयर करते हैं, ठीक है। इसके बाद डिसीजन मेकिंग एंड कंट्रोल। तो Partnership में एक खासियत है गाइस, डिसीजन जो भी होता है वो सब लोग मिलकर लेते हैं, share among themselves the responsibility, ठीक है, आपस में, एंड कंट्रोल करते हैं डे टू डे एक्टिविटी को। तो आपस में सब लोग मिलकर डिसीजन लेते हैं और कंट्रोल करते हैं। कंटिन्यूटी गाइस, थोड़ी सी कंटिन्यूटी लैक होती है। कई बार ऐसा होता है कि मेन Partner की अगर डेथ हो जाए, ठीक है, तो Partnership ख़त्म हो जाती है। दो ही लोग थे, दो ही लोग में से अगर किसी एक की डेथ हो जाए तो भी Partnership ख़त्म हो जाती है। ज़्यादा पार्टनर्स थे तब में भी Partnership चल सकती है। तो पार्ट कंटिन्यूटी जो है वो थोड़ी लैक रहती है, ऐसा नहीं है कि किसी के मरने पर चलती रहेगी। कई बार क्योंकि Partnership दो लोगों से भी स्टार्ट करी जाती है तो एक के मरने पर Partnership ख़त्म हो जाती है। म्यूचुअल एजेंसी, म्यूचुअल एजेंसी का क्या मतलब होता है गाइस, कि यहाँ पर Partner जो हैं, एक जो Partner है वो सबके लिए भी काम करता है और खुद मतलब Partnership फर्म के लिए भी काम करता है। So every partner is entitled to participate in conduct of the affair of its business. देखो इसका क्या मतलब हुआ कि हर एक Partner जो है वो पार्टिसिपेट कर सकता है बिजनेस में। Second, that there exist a relationship of mutual agency. इसका क्या मतलब है, each partner carry on the business is the principal as well as the agent for all the other partner. He can bind other partner by his act और also bound by act of the, अगर कोई भी एक Partner, इसका मतलब क्या होता है कि अगर कोई भी एक Partner अगर हमारी Partnership में चार लोग हैं, ठीक है, और कोई भी एक पार्टनर हमारी Partnership फर्म में कोई डिसीजन लेता है तो वो सारे पार्टनर्स उसके भागीदार कहलाए जाएंगे, यानी कि एक दूसरे को ये बाइंड अप कर देते हैं। क्या कहा है, each partner carry on the business is the principal as well as the agent for all the other partner. He can bind other partner by his act and also is bound by the act of other. अगर इसने कोई डिसीजन लिया है Partnership में तो उसके लिए ये चारों जिम्मेदार हैं, सिर्फ अकेला ये नहीं। तो that is the mutual agency, इनके आपस में मिलकर जो भी डिसीजन लेते हैं उसके लिए मिलकर भागीदार होते हैं। ठीक है, समझ आया। इसके बाद गाइस बात करी जाती है मेरिट्स एंड लिमिटेशन Partnership के। देखो सबसे पहले फ़ायदा क्या है भाई, बनाना आसान है, आप ओरली इसे क्रिएट कर सकते हो। सेकंड, बैलेंस डिसीजन मेकिंग, क्योंकि किसी एक का डिसीजन नहीं चल रहा, सब लोग मिलकर डिसीजन ले रहे हैं, राइट, तो डिसीजन काफ़ी हद तक सही लिए जाते हैं। मोर फंड, क्योंकि एक बंदा पैसा नहीं लगा रहा, जितने पार्टनर होंगे उतना पैसा बिजनेस में लगता है, इसलिए हमारे पास बिजनेस में पैसा ज़्यादा आता है। चौथा क्या है guys, sharing of risk. Risk भी किसी एक को भुगतान करने की ज़रूरत नहीं है, जितने पार्टनर्स होंगे उन, उतनों को लॉसेस बियर करना पड़ेगा, तो किसी एक के ऊपर सारा लॉस नहीं आता इसमें। सीक्रेसी, यानी कि आपको कोई भी अपनी इंफॉर्मेशन पब्लिश करने की नीड नहीं होती, तो आपकी इंफॉर्मेशन सीक्रेट पार्टनर्स मतलब पार्टनर्स के बीच में ही रहती है, आपको पब्लिकली उसे न्यूज़पेपर में लाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, लेकिन कमियां क्या हैं गाइस, देखो कमियां भी हैं। अनलिमिटेड लायबिलिटी, भैया Partnership अगर फर्म डूबती है तो पार्टनर्स के घर से उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी को यूज़ किया जाता है डेट को चुकाने के लिए, यानी कि उधारी को, तो ये एक थोड़ी कमी है। सेकंड, लिमिटेड रिसोर्स, यानी कि जितने पार्टनर है सिर्फ उतना ही पैसा लग पाता है। पॉसिबिलिटी ऑफ कन्फ्लिक्ट, क्योंकि जहाँ दो या दो से ज़्यादा लोग होंगे आपस में लड़ाई होना बड़ा लाजमी सा है गाइज, तो कई बार आपस में इनके लड़ाइयाँ भी हो जाती है। लैक ऑफ कंटिन्यूटी, यानी कि किसी एक के मरने के बाद या किसी एक के जैसे कोई इंसॉल्वेंट हो जाता है, दिवालिया निकल आता है, किसी के पास पैसा नहीं है लगाने के लिए, तो भी Partnership हमारी ख़त्म हो जाती है। लैक ऑफ पब्लिक कॉन्फिडेंस, लोगों का इसमें कॉन्फिडेंस नहीं होता है गाइस, क्योंकि कोई भी हम अपनी फाइनेंशियल रिपोर्ट लोगों के सामने नहीं रखते हैं। ठीक है, सो ये आपको समझ आया कि इसके क्या बेनिफिट और नुकसान है। अब हम बात करते हैं गाइस कितने टाइप की Partnership होती है। तो Partnership को अगर हम ड्यूरेशन के बेस पर देखें तो एक होती है Partnership एट विल, यानी कि आपने अपनी मर्जी से स्टार्ट करी है और आप अपनी मर्जी से उसे ख़त्म करते हो, उसे Partnership एट विल कहते हैं। और पर्टिकुलर Partnership होती है कि आपने किसी काम को लेकर Partnership करी और जब वो काम हो गया तो आपने Partnership ख़त्म कर दी। जैसे इसका अगर मैं बोलूँ पर्टिकुलर Partnership, आपने कोई Partnership करी कि भाई हमें, जैसे आपको कॉन्ट्रैक्ट मिला दिल्ली गवर्नमेंट से, ठीक है, कि भाई फ्लाईओवर बनाना है, ठीक है, अब इसमें दो लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक है, दो लोगों ने मिलके काम किया, तो जैसे ही फ्लाईओवर ख़त्म होगा उनका Partnership भी ख़त्म हो जाएगी, राइट। उसे हम पर्टिकुलर Partnership कहते हैं। Partnership form for the accomplishment of a particular project, से कंस्ट्रक्शन ऑफ अ बिल्डिंग या फिर कोई भी एक्टिविटी जो स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए हो सकती है, ठीक है, उसे हम पर्टिकुलर Partnership कहते हैं। और ये अपने आप खत्म हो जाती है गाइस जब वो पर्पस कंप्लीट हो जाता है। जबकि Partnership एट विल क्या होती है, आपने अपनी मर्जी से स्टार्ट किया, आप जब चाहे, आपका नहीं है बिजनेस करने का मन, आप लोगों में लड़ाई चल रही है, आप इसे बंद कर सकते हो। So partnership formed at will of the partner is called the partnership at will. It continue as long as the partner want, as terminated when any partner give a notice of withdrawal from partnership. जब भी वो नोटिस देता है कि भैया मुझे नहीं करनी, Partnership खत्म हो जाती है। तो there are two types, duration के बेस पे आप अपनी मर्जी से करते हो उसे विल कहते हैं, और अगर आप किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए करते हो तो उसे पर्टिकुलर Partnership कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आ जाती है गाइस हमारी सेकेंड टाइप की Partnership, जिसमें हम लाइबिलिटी के बेस पे डिसाइड करते हैं। एक होती है जनरल Partnership, एक होती है लिमिटेड Partnership। जनरल Partnership में सारे पार्टनर्स की जो लाइबिलिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है और जॉइंट होती है, यानी कि सबको नुकसान भरना पड़ता है। जबकि लिमिटेड Partnership के अंदर किसी एक, कम से कम किसी एक की अनलिमिटेड होनी चाहिए, बाकी सबकी मे बी लिमिटेड हो सकती है, बट किसी एक की अनलिमिटेड होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि भैया रिस्क ऐसे तो सब मना कर देंगे कि भैया हम भुगतान नहीं कर रहे, हम तो भाई लोगों का नुकसान कौन भरेगा। अगर पार्टनर का कोई डिसीजन हुआ, इन्होंने कोई कंपनी चलाई, कंपनी तो नहीं बोलेंगे, Partnership फर्म चलाई, लोगों से पचास करोड़ ले लिया, इसकी लाइबिलिटी लिमिटेड है, इसकी लिमिटेड है, इन्होंने कहा हमारे पास तो दस दस करोड़ ही है बिजनेस में, हम तो इतना ही दे सकते हैं, बाकी तीस करोड़ कौन भरेगा, जिसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। तो किसी एक पार्टनर की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होनी ज़रूरी है। The partner enjoy the right to participate in the management of the firm and their act binding each other. सारे पार्टनर गाइस जो होते हैं जनरल Partnership में एक दूसरे के कामों से एक दूसरे को बांधते हैं, Partnership के ऊपर ही नाम आता है, तो यानी कि सारे पार्टनर के ऊपर नाम आता है। लेकिन limited partners do not enjoy the right of management and their act do not bind the firm और अदर पार्टनर, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। Registration of the firm is optional, इसमें हम रजिस्टर्ड कराएँ ना कराएँ चल जाता है, लेकिन इस वाले में यानी कि लिमिटेड में हमें कराना पड़ता है। नेक्स्ट क्या है guys, the existence of the firm is affected by death. Death होना, मरना, कुछ भी इफेक्ट होता है, बट इसमें कुछ भी इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। तो ये थे हमारे types of partnership में। अब गाइस हमारे कितने टाइप के पार्टनर्स हो सकते हैं? सो, हमारे टोटल पांच टाइप के पार्टनर होते हैं, एक्टिव पार्टनर, स्लीपिंग और dormant partner, secret, nominal, partner by estoppel. अब इनका क्या मतलब है? एक्टिव पार्टनर का जैसा नाम है ना, देखो ये बिजनेस में एक्चुअली पार्ट लेता है और बिजनेस में पैसा भी लगाता है और एक्चुअली पार्ट लेता है, ठीक है। और ये एक्टिवली बिजनेस को चलाता है, चाहे सब लोगों के बेसिस पर चलाए, पर ये बिजनेस में पार्ट लेगा। Is the one who takes actual part in a carrying out business of the firm on behalf of other partner. जबकि स्लीपिंग और जिसे हम डॉर्मेंट पार्टनर कहते हैं वो कौन होता है गाइस, जो Do not take any part in the business activity. उसने पैसा लगा दिया और उसके बाद वो अपना कोई और बिजनेस चला रहा है, आउट ऑफ इंडिया रह रहा है, वो आपका स्लीपिंग पार्टनर है। सीक्रेट पार्टनर कौन होता है? जो आपके Partnership फर्म में इन्वॉल्व है बट उसने जनरल पब्लिक को नहीं बता रखा। A secret partner is a one whose association with the firm is unknown to the general public. लोगों को नहीं पता बट उसने पैसा बिजनेस में लगा रखा है। तो जनरली लोग क्या करते हैं, सीक्रेट पार्टनर बन जाते हैं, पैसा लगा देते हैं और बताते नहीं है। इसके बाद आता है गाइस हमारा नॉमिनल पार्टनर। नॉमिनल पार्टनर वो होता है जो अपना नाम यूज करने देता है, लेकिन वो एक्चुअली बिजनेस में कोई पार्ट नहीं लेता और ना ही कोई पैसा लगाता। A nominal partner is the one who allow the use of his name by firm. Sometimes हम कहते हैं अमिताभ बच्चन जी की ये कंपनी है या किसी, अ, हीरो की कंपनी है, वो कई बार ऐसा होता है गाइस वो अपना नाम यूज़ करने देते हैं ताकि उस कंपनी की ब्रांड वैल्यू बन जाए, लेकिन वो उसमें ना तो पैसा लगाते ना ही उसके कोई पार्ट होते। That is called nominal partner by estoppel क्या होता है गाइस, जब कोई एक बंदा अपने किसी एक्ट से ऐसा लगे कि भैया वो बात ही ऐसी कर रहा है कि ऐसा लग रहा है कि ये तो इस कंपनी, अ, इस Partnership फर्म का मेन मेंबर है, तो उसे हम पार्टनर बाय एस्टॉपल, क्योंकि इसके कुछ काम, इसकी बातें ऐसी बनाई हुई हैं कि ये इस Partnership फर्म का क्या लग रहा है, पार्टनर लग रहा है। So a partner is considered a partner by estoppel if through his her own initiate, conduct और behaviour he gives an impression to other that he is a partner of the firm. ये, ये हमारी Partnership बड़ी अच्छी है, इसमें ये काम होता है। अब इसने जब ये बोल दिया ये हमारी Partnership, तो हमने क्या मान लेंगे, ये इसमें इन्वॉल्व है, उसे हम क्या कहते हैं, पार्टनर्स बाय एस्टॉपल। अब इनके बारे में कुछ खास चीज़ें पढ़ते हैं गाइस। देखो पांचों का आई होप आपको मीनिंग क्लियर हो गया होगा। अब जो भी एक्टिव पार्टनर होता है वो बिजनेस में पैसा लगाता है, स्लीपिंग पार्टनर भी बिजनेस में पैसा लगाता है, सीक्रेट पार्टनर तो लगाता ही है और गायब हो जाता है अपना न-, पैसा लगा के, कहता है किसी को बताना मत। और जो नॉमिनल पार्टनर होता है गाइस वो पैसा नहीं लगाता, और एस्टोपल वाला तो बस बातें बनाने में बड़ा तेज है तो वो भी नहीं लगाता, ठीक है। पार्टिसिपेटेड मैनेजमेंट की अगर हम बात करें गाइस, ये पार्टिसिपेट करता है मैनेजमेंट में क्योंकि एक्टिव है, और स्लीपिंग वाला नहीं करता, वो पैसा लगा के गायब हो रखा है। और जो भी हमारा सीक्रेट पार्टनर है उसने लोगों को नहीं बताया बट पैसा लगाया है और पार्टिसिपेट भी करता है। और जबकि अगर हम बात करें गाइस नॉमिनल पार्टनर की, तो वो कोई भी पार्ट नहीं लेता, वो बस अपना नाम यूज़ करने के लिए दे रहा है, और आपका एस्टॉपल वाला भी कोई पार्ट नहीं लेता। इसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस भाई ये शेयर करेगा, ये भी करेगा, सीक्रेट पार्टनर भी शेयर करेगा। नॉमिनल पार्टनर जो है जिसने अपना नाम दे रखा है बस, वो शेयर नहीं करता प्रॉफिट एंड लॉस, और ना ही एस्टोपल वाला करता है। अगर हम बात करें लाइबिलिटी की, अनलिमिटेड लाइबिलिटी होगी पर्सन की। यहाँ पर भी भैया स्लीपिंग है, भले ही पार्ट नहीं ले रहा बिजनेस को चलाने में, मतलब पार्ट तो ले रहा नहीं ले रहा बट पैसा तो लगा रखा है ना इसने, तो ये भी लाइबल रहेगा। और सीक्रेट पार्टनर भी गाइस लाइबल रहता है क्योंकि उसने लोगों को नहीं बता रखा बट है तो पार्टनर।
इसके अलावा अनलिमिटेड लाइबिलिटी रहती है थर्ड पार्टी के लिए, किसकी? नॉमिनल पार्टनर की। नॉमिनल पार्टनर कौन था गाइस? ठीक है, नॉमिनल पार्टनर जो अपना नाम यूज़ करने देता था, तो इसने अगर अपना नाम यूज़ करने दिया है और थर्ड पार्टी ने इसकी वजह से, यानी कि एक बंदे ने अगर अपना नाम यूज़ करने दिया है और इसकी वजह से थर्ड पार्टी ने अपना पैसा लगा दिया फर्म के अंदर, तो ये भाई लाइबल होगा इसके लिए, ठीक है। और unlimited liability the third party, इसमें भी सेम, इसने क्योंकि अपने एक्ट से ऐसा दर्शाया कि ये पार्टनर है तो ये भी लाइबल रहेगा थर्ड पार्टी के लिए। तो अगर आपको समझ आया गाइस, बहुत आसान है, एक बार बस आपको सेल्फ स्टडी करनी है, इसको समझना है, बहुत आसान है। इसका मतलब कि कितने टाइप के पार्टनर होते हैं उनके मीनिंग से ही आपको क्लियर हो जाएगा। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी, और अगर समझ आई है तो प्लीज़ लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना। Thank you guys.